तारीख पाँच दिसंबर, समय शाम के करीब चार बजे के आसपास। जगह haryana प्रदेश के hisar जिला की अदालत। अदालत के अंदर लगभग सारे लोग मौजूद हो चुके थे और सबकी निगाहें जज साहब के ऊपर टिकी हुई थी। हर व्यक्ति एक दूसरे से बातचीत कर रहा था कि न जाने जज साहब आज कौन सा फैसला सुनाने वाले हैं। तभी कटघरे में एक लड़के को लाया जाता है। जज साहब उस लड़के के तरफ देखते हुए अपना फैसला सुनाते हैं कि इसने जो भी अपराध किया है वो कतई माफ़ी के लायक नहीं है, इसलिए अदालत इस मुलजिम को फांसी की सज़ा सुनाती है। जज साहब जैसे ही अपना फैसला सुनाते हैं, पूरी अदालत तालियों की आवाज़ से गूंज उठता है। पर जब ये खबर सोशल मीडिया से लेकर अखबारों के माध्यम से लोगों के सामने पहुंचता है तो हर व्यक्ति के सामने सिर्फ एक ही सवाल होता है कि आखिरकार इस लड़के ने ऐसी कौन सी गुनाह कर दिया कि जज साहब ने इसे इतनी कड़ी सज़ा सुना दी। वाकई में दोस्तों, आज की जो कहानी है ये आपको भी हैरान कर देने वाली है। नमस्कार, आदाब, मैं हसमुद्दीन और आप देख रहे हैं Safar Crime Tak। आज की जो सच्ची घटना मैं आपको सुनाने वाला हूं, दरअसल ये घटना है haryana प्रदेश की। haryana का एक जिला पड़ता है hisar और इसी hisar का एक गांव आता है जुगलान, और इसी जुगलान गांव का रहने वाला सुरेश सिंह। सुरेश सिंह जो haryana police में सब इंस्पेक्टर पद की नौकरी करता है, जिसकी फिलहाल पोस्टिंग rohtak जिले में है। सुरेश सिंह के परिवार में उसकी पत्नी के अलावा दो बच्चे भी हैं, जिसमें एक बेटा और एक बेटी। बेटे का नाम है अशोक और बेटी का नाम है किरण। किरण जिसकी उम्र है लगभग चौबीस साल, जो आदमपुर से आईटीआई की पढ़ाई करती है। किरण जो पढ़ लिख करके अपना एक बेहतर करियर बनाना चाहती है। बात कर रहा हूं मैं नौ फरवरी दो हज़ार सत्रह के रात्रि के वक्त। किरण हर रोज़ के तरह अपने पूरे परिवार के साथ खाना वाना खा करके सो जाती है। पर अगले दिन दस फरवरी दो हज़ार सत्रह को सुबह सुबह किरण के घर परिवार वाले जब उठते हैं तो देखते हैं कि किरण अपने ही बेड पे मृत अवस्था में पड़ी है। दरअसल किरण को रात में ही हार्ट अटैक आ गया था। किरण के घर परिवार वाले जब अपनी बच्ची को मृत अवस्था में देखते हैं, सब के सब चीख चीख करके रोने लगते हैं। चीख पुकार सुन करके आस पड़ोस के लोग भी इकट्ठा हो जाते हैं। पर जैसे ही थोड़े देर का और समय गुजरता है, आखिरकार किरण के घर परिवार वाले रीति रिवाज के तहत उसका अंतिम संस्कार कर देते हैं। पर जैसे ही दो दिन का और समय गुजरता है, एक लड़का नज़दीकी थाने में जाता है और पुलिस वालों से कहता है कि साहब, मेरा नाम रोहतास है और मैं आदमपुर के सिसवान गांव का रहने वाला हूं।
रोहतास पुलिस वालों से कहता है कि साहब, जुगलान गांव की रहने वाली किरण, जिसकी 10 तारीख की मौत हो चुकी है और उनके घर परिवार वालों ने उसका अंतिम संस्कार भी कर दिया है। दरअसल किरण और मैं दोनों एक दूसरे से बेइंतहा मोहब्बत करते थे, इसलिए मुझे लगता है कि शायद किरण की मौत नहीं हुई है बल्कि उसकी हत्या की गई है। रोहतास जब हत्या की बात कहता है तो इस हत्या की वजह पुलिस उससे पूछताछ करती है। रोहतास पुलिस वालों को जवाब देते हुए कहता है कि साहब, एक महीने पहले किरण का भाई अशोक मेरे नंबर पे फ़ोन किया था और वो मुझे तरह तरह की धमकियां दे रहा था, इसीलिए मुझे शक है कि शायद किरण के घर परिवार वालों ने ही उसकी हत्या किया है। रोहतास जैसी इस तरह की बातें पुलिस वालों से कहता है तो पुलिस को भी रोहतास के बातों में दम लगता है। इसीलिए पुलिस अब किरण के बारे में पता लगाने के लिए उसके गांव में जाती है और उसके भाई अशोक से पूछताछ करती है। अशोक भी पुलिस वालों को वही जवाब देता है जो उसके गांव वालों को मालूम था, लेकिन पुलिस अशोक के बातों पे यकीन नहीं करती है और आखिरकार अशोक को अपने कस्टडी में लेकर थाने में पहुंच जाती है और फिर अशोक से किरण के बारे में सख्ती से पूछताछ करती है। पुलिस जैसे ही अपना सख्ती दिखाना शुरू करती है, आखिरकार अशोक अपनी सच्चाई कबूल कर लेता है। अशोक पुलिस वालों से कहता है कि साहब, मेरी बहन की मौत नहीं हुई है बल्कि उसकी हत्या की गई है। लेकिन अशोक जब इस हत्या की पूरी कहानी बताता है, असलियत जब लोगों को मालूम चलता है तो वाकई में हर कोई सोचने और समझने पे मजबूर हो जाता है। किरण जो आदमपुर से ही आईटीआई की पढ़ाई करती है, किरण जिस बस से अपनी पढ़ाई करने के लिए जाती है उसी बस का ड्राइवर है रोहतास। किरण और रोहतास की जब बार बार मुलाकात होती है, आखिरकार दोनों के बीच प्रेम प्रसंग शुरू हो जाता है। किरण और रोहतास के बीच में जब प्रेम प्रसंग शुरू होता है, प्यार का परवान जब चढ़ता है, दोनों शादी करने का फैसला कर लेते हैं। लेकिन ये शादी इतना आसान नहीं था क्योंकि दोनों का जाति बिरादरी अलग था। रोहतास जहां सैनी बिरादरी से था तो वहीं पे किरण जाट समुदाय से थी। दोनों बेहतर तरीके से जानते थे कि इस शादी की मंजूरी दोनों के घर परिवार वाले किसी कीमत पे नहीं देंगे। इसीलिए किरण और रोहतास एक फैसला लेते हैं कि हम दोनों बिना घर परिवार वालों को बताए शादी कर लेते हैं। आखिरकार किरण और रोहतास जब अपनी फैसला कर लेते हैं, साल 2015 में अपने घर परिवार वालों को बिना बताए कोर्ट मैरिज कर लेते हैं। उसके बाद से किरण और रोहतास अपने अपने घर चले जाते हैं। किरण रोहतास को समझाते हुए कहती है कि इस शादी के बारे में मैं अपने घर परिवार वालों को तब तक नहीं बताऊंगी जब तक मेरी माँ ठीक नहीं हो जाती है। दरअसल किरण को माँ को कैंसर का बीमारी था। धीरे धीरे जब समय गुजरना शुरू होता है, लगभग डेढ़ साल का समय गुजर जाता है। इस दौरान किरण और रोहतास अक्सर फ़ोन के जरिए एक दूसरे से बातचीत करते रहते हैं। पर जैसे ही डेढ़ साल का समय गुजरता है, एक दिन किरण जब रोहतास से बातचीत कर रही थी, उसकी माँ को कहीं ना कहीं किरण के ऊपर शक हो जाता है।
इसलिए किरण अपने बेटे अशोक से कहती है कि शायद किरण का किसी के साथ में चक्कर चल रहा है, तुम पता लगाओ, क्योंकि अक्सर वो फ़ोन पे लगे रहती है। किरण की माँ जैसी इस तरह की बातें अपने बेटे अशोक से कहती है, अशोक इस बारे में जाकर किरण से पूछताछ करता है, लेकिन किरण अपने भाई से सब कुछ झूठ बता देती है। इसलिए अशोक अब सच्चाई जानने के लिए किरण का मोबाइल ले लेता है। उसके मोबाइल को जब चेक करता है, व्हाट्सएप में जब जा करके देखता है, अशोक को सारी सच्चाई मालूम चल जाता है। अशोक को जब मालूम चलता है कि उसकी बहन ने घर परिवार वालों को बिना बताए रोहतास से शादी कर लिया है, इस वजह से अशोक के घर में एकदम से भूचाल आ जाता है। अशोक के घर परिवार वाले इस प्रकार से गुस्से में आ जाते हैं कि अब किरण की बुरी तरीके से पिटाई करते हैं। साथ ही साथ अशोक रोहतास के नंबर पे फ़ोन करता है और उसे धमकी देते हुए कहता है कि मेरी बहन का पीछा छोड़ दो। अशोक रोहतास को तो धमकी दे देता है, लेकिन जब इस बारे में अपनी बहन किरण से बातचीत करता है, किरण अपने घर परिवार वालों से लड़ बैठती है। किरण कहती है कि मैंने रीति रिवाज के तहत रोहतास से शादी किया है, वो मेरा पति है और पति रहेगा। किरण जब अपनी जिद से पीछे नहीं हटती है, अशोक इस प्रकार से गुस्से में आ जाता है कि उसी दिन ही अपनी बहन को इस दुनिया से हटाने का तय कर देता है। लेकिन अशोक जब अपनी बहन को इस दुनिया से हटाने का तय करता है, इस बारे में ना तो अपने पिता को बताता है और ना ही अपने माँ को कुछ बताता है और फिर एक सही मौके का इंतजार करने लगता है। 9 फरवरी 2017 के रात को भी अशोक अपनी बहन को काफ़ी समझाने की कोशिश करता है। दरअसल उस वक्त अशोक के पिता अपनी ड्यूटी पे थे। किरण जब अपनी भाई की बात नहीं मानती है, अशोक उस दिन भी अपनी बहन की पिटाई करता है और उसके खाने में जहर मिला देता है। जैसे ही इधर किरण खाना खाती है, कुछ देर के बाद उसे उल्टियाँ होनी शुरू हो जाती है। उल्टी करते हुए जब वो छत पे पहुंचती है, पीछे से अशोक भी पहुंच जाता है और उसी छत पे ही अपनी बहन की गला दबाकर हत्या कर देता है। उसके बाद से किरण की डेड बॉडी को छत पे ही छोड़ देता है। नीचे उतर के आता है जब उसकी माँ गहरी नींद में सो जाती है। उसके बाद से अशोक फिर से छत पे जाता है और किरण की डेड बॉडी को उठाकर लाकर उसके बेड पे रख देता है। इधर रात्रि के वक्त जब उसके पिता आते हैं, उन्हें लगता है कि सब गहरी नींद में सो रहे हैं, वो भी आकर के सो जाते हैं। पर अगली सुबह जब सब के सब उठते हैं, सबसे पहले अशोक ही उठ करके आता है और किरण के बारे में अपने घर परिवार वालों को बताता है। इधर उसके पिता सुरेश सिंह को जब मालूम चलता है कि उसकी बच्ची की मौत हो चुकी है, वो चीख चीख करके रोने लगते हैं। चीख पुकार सुन करके आस पड़ोस के लोग भी जब इकट्ठा होते हैं, अशोक पूरे गांव वालों से यही बात बताता है कि उसकी बहन को रात में हार्ट अटैक आ गया है। थोड़े देर का समय गुजरता है, आखिरकार उसकी डेड बॉडी को ले जा कर के अंतिम संस्कार कर देते हैं।
वाकई में अशोक जब यह पूरी कहानी पुलिस वालों को बताता है, पुलिस अशोक के ही तहरीर पर उस शमशान घाट में जाती है और फिर किरण के अस्थियां और कुछ उसकी हड्डियां अपनी बरामद कर लेती है और उसे फॉरेंसिक जांच के लिए भेज देती है। जब उसका डीएनए रिपोर्ट आता है, उसका डीएनए अशोक से जब मैच कराया जाता है, आखिरकार मैच हो जाती है, जिससे यह साफ मालूम हो जाता है कि मरने वाली लड़की कोई और नहीं बल्कि अशोक की ही बहन किरण है। पुलिस किरण के हत्या के अपराध में अशोक को अपने कस्टडी में लेकर hisar के जिला अदालत में भेज देती है और फिर यह मामला कोर्ट में चलने लगता है। कई सारे तारीखें पड़ती है, दलीलें होता है और आखिरकार 5 दिसंबर को इस केस का फाइनली सुनवाई होता है। 5 दिसंबर को जब अशोक को अदालत में पेश किया जाता है, जज साहब अशोक के तरफ देखते हुए अपना फैसला सुनाते हैं कि इसने जो भी अपराध किया है वो कतई माफ़ी के लायक नहीं है, इसलिए अदालत मुलजिम अशोक को फांसी की सज़ा सुनाती है। दोस्तों, इस पूरी घटना के बारे में आप क्या सोचते हैं? आप अपनी राय हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर दीजिएगा। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।